तो जब भी किसी वैल्यू को, चाहे वो इंटीजर हो, फ्लोट हो, डबल हो, कैरेक्टर हो, जब भी किसी वैल्यू को एक से इंक्रीज करना है तो यहां पर हम यूज करते हैं इस Increment operator को। क्योंकि ये जो increment operator है एक्चुअली ये दो टाइप के होते हैं, एक को हम बोलते हैं प्री इंक्रीमेंट और एक को हम बोलते हैं post increment. Why there is an error? सही तो लिखा है इंक्रीमेंट प्री और पोस्ट। अरे बच्चे सुनना ध्यान से, ये increment operator और इवन ये रूल डिक्रीमेंट पर भी एप्लीकेबल है। इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट कभी भी डायरेक्टली कांस्टेंट पे एप्लीकेबल नहीं होते हैं, नंबर्स are the constant. तो कभी भी ध्यान रखना, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट डायरेक्टली कभी कांस्टेंट पे एप्लीकेबल नहीं होते हैं, ये हमेशा एप्लीकेबल होते हैं वेरिएबल पे। इसके पहले वाले प्रोग्राम में हमने इनको यूज किया है वेरिएबल्स के साथ, A and B are the variable. ये ध्यान रखना, ये question thousands of time confuse करने के लिए इंटरव्यू में पूछा जाता है। तो ये जो माइनस माइनस है ये कौन है? It is a decrement operator. ये भी दो हैं, प्री और पोस्ट। हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair C++ programming के इस फ्री course में, जहां हम बात कर रहे हैं ऑपरेटर्स के बारे में। और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात की थी टाइप्स ऑफ ऑपरेटर क्या होते हैं, कैटेगरीज ऑफ ऑपरेटर क्या होते हैं। पार्ट 1 में हमने ऑपरेटर को लेके काफी डिस्कशन किया था, जहां पर हमने ऑपरेटर क्या होते हैं, कितनी कैटेगरी के होते हैं, ये डिस्कस किया था कि यूनरी, बाइनरी, टर्नरी ऑपरेटर क्या है। फिर मैंने आपको बताया था टाइप्स ऑफ ऑपरेटर, जहां पर हमने अर्थमेटिकल और रिलेशनल दो मेजर ऑपरेटर की बात की थी। लेकिन आज हम इसी कैटेगरी में जो ये टाइप्स ऑफ ऑपरेटर हमने लिखे हुए हैं, ठीक है, एक एक करके हमें सारे कवर करना है। और अभी तक हमने दो मेजर ऑपरेटर की बात की और वो भी बहुत डिटेल में, क्योंकि मैंने आपको लास्ट टाइम भी बोला था कि केवल इन ऑपरेटर को सुनना और केवल यह पता होना कि हां प्लस माइनस अरिथमेटिकल ऑपरेटर होते हैं, not sufficient. क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे हैं इंटरव्यूज क्रैक करने की, और यदि बात इंटरव्यू की हो रही है तो यहां पर हर एक ऑपरेटर की डिटेल में जाना पड़ेगा। Interview is not a formality, समझिए आप बात को। तो यहां पर हम कोई भी कॉन्सेप्ट केवल फॉर्मेलिटी के लिए नहीं पढ़ेंगे कि बस आपको पढ़ा दिया एंड that's it. Her concept को बहुत डिटेल में समझना पड़ेगा, तब जाके इंटरव्यू क्रैक होंगे। ओके, वो टारगेट है हमारा टॉप एमएनसी J1 पे मैंने आपसे प्रॉमिस किया है ये कि बस आप बने रहिए इस course में, कंपनी तक तो मैं छोड़ के आऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए उसी कॉन्सेप्ट में आज हम बात करते हैं तीसरे और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑपरेटर की, and that is increment and decrement. और यही वो ऑपरेटर है इंक्रीमेंट जिसके कारण एक्चुअली C++ को C++ बोला जाता है।
और यदि आपको एक बार Increment समझ में आ गया तो डिक्रीमेंट तो फिर 5 मिनट का है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट, सारी कहानी हम समझेंगे Increment को लेके। और एक बार Increment क्लियर हो गया तो बस ऑपरेटर चेंज होगा, बाकी सब कुछ प्रायोरिटी वैसी ही रहेगी और हम डिक्रीमेंट की बात कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहां पे increment operator को लेके। ये जो increment operator है, एक्चुअली इस ऑपरेटर का काम है वैल्यू को एक से इंक्रीज करना। मतलब जब भी आपके पास कोई वैल्यू है and you want to increase the value by 1, ठीक है, इंक्रीज वैल्यू बाय 1, जब भी आपको वैल्यू को एक से इंक्रीज करना है तो हम यूज करते हैं प्लस प्लस पर। यह ध्यान रखना, दो से इंक्रीज करने के लिए plus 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 use नहीं करते हैं, यह एरर है। It is only use one time, right? कि आप इसको, हाँ, आप दो अलग अलग लाइन पे लिख सकते हैं। तो क्या मतलब है increase the value by 1 का, राइट? तो आप देखिए यहां पर मैं एक ही स्टेटमेंट को तीन अलग अलग तरीके से लिखता हूं। सपोज मैंने लिखा integer a equal to suppose 10, ठीक है, and then a equal to a plus 1 and then c out a, ठीक है। हम ये समझते हैं कि तीनों के आंसर में क्या कोई डिफरेंस है। Integer a equal to 10 and then I use plus plus a and then c out a, ठीक है, एंड then हमने लिखा integer a equal to 10 and then a plus plus and c out a, ठीक। तो यहां पर आप समझिए इन तीनों स्टेटमेंट में जो रिजल्ट मुझे मिलेगा, मुझे यहां भी 11 मिलेगा, मुझे यहां भी 11 मिलेगा और मुझे यहां भी 11 मिलेगा। तो कॉन्सेप्ट यह कहता है कि यदि आपको किसी भी वैल्यू को एक से इंक्रीज करना है तो यहां तो आप प्लस प्लस ए लिखें तो भी आपको रिजल्ट वही मिलेगा, ए प्लस प्लस लिखेंगे तो भी रिजल्ट वही मिलेगा, और a equal to a plus 1 लिखेंगे तब भी रिजल्ट वही मिलेगा। तो फिर क्वेश्चन आता है सर इस प्लस प्लस ए और ए प्लस प्लस में डिफरेंस क्या है जब दोनों एक ही रिजल्ट दे रहे हैं? ठीक है, a equal to a plus 1 तो इन दोनों का मीनिंग है। कहने का मतलब यह है कि जब आपने a equal to a plus, sorry, जब आपने प्लस प्लस ए लिखा तो इंटरनली कंपाइलर ने इसको पढ़ा है a equal to a plus 1। Plus plus a का मतलब होता है a equal to a plus 1, और यदि मैं a plus plus लिखूंगा तो इसका मतलब भी होता है a equal to a plus 1। मतलब आपने प्लस प्लस ए लिखा तो भी कंपाइलर ने इसको ऐसे ही एग्जीक्यूट किया, आपने a plus plus लिखा तब भी कंपाइलर ने इसको ऐसे ही एग्जीक्यूट किया। प्लस प्लस ए का इंटरनल मीनिंग है a equal to a plus 1। तो जब भी किसी वैल्यू को, चाहे वो इंटीजर हो, फ्लोट हो, डबल हो, कैरेक्टर हो, जब भी किसी वैल्यू को एक से इंक्रीज करना है तो यहां पर हम यूज करते हैं इस increment operator को। तो ये जो Increment है, आप देखिए दो अलग अलग तरीके से मैंने लिखे हैं, वो इसलिए क्योंकि ये जो increment operator है एक्चुअली ये दो टाइप के होते हैं। एक को हम बोलते हैं प्री इंक्रीमेंट और एक को हम बोलते हैं पोस्ट इंक्रीमेंट। ध्यान से डिफरेंस सुनना, इंटरव्यू का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
Difference between pre increment and post increment. तो प्री और पोस्ट में क्या डिफरेंस है आप सुनिए ध्यान से। यदि मान लो मैं लिखता हूं ++ a, तो जब भी increment operator को ऑपरेंड के पहले लिखेंगे, आप देखिए एक चीज जो हम इनिशियली भूल गए, ये यूनरी कैटेगरी का ऑपरेटर है, it's a unary operator, क्योंकि इस ऑपरेटर की जो रिक्वायरमेंट है वो केवल एक सिंगल ऑपरेंड की है, इसको एक ही ऑपरेंड चाहिए। ओके, तो यदि आपने ++ को ऑपरेंड के पहले लिखा है, अगर आपने ++ को लिखा है ऑपरेंड के पहले तो यह कहलाएगा प्री Increment, और यदि आपने ++ को लिखा है ऑपरेंड के बाद तो यह कहलाएगा पोस्ट Increment. ये प्री Increment है, ये <clears throat> post Increment है। अगर आप ऑपरेटर को ऑपरेंड के पहले यूज करते हैं तो ये प्री है, ये पोस्ट है, मतलब दोनों का एक ही है। इसका मतलब भी a equal to a plus 1 है और इसका मतलब भी a equal to a plus 1 है। And that's for the reason कि मुझे आउटपुट तीनों में सेम मिल रहा है। तो यहां पर एक क्वेश्चन दिमाग में आता है कि सर अब दोनों का एक ही मतलब है तो फिर ये दो टाइप के ऑपरेटर क्यों हैं? तो अब इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से सुनना। यदि आपको केवल Increment ही करना है तो इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। केवल अगर आपको वैल्यू को एक से बढ़ाना है तो फिर a++ और ++ a दोनों सेम है, दोनों का मतलब a equal to a plus 1 ही होता है। इन दोनों में डिफरेंस कब आएगा? जब आप इस ऑपरेटर को यूज करोगे असाइनमेंट के साथ। कहने का मतलब यह है, सपोज a की वैल्यू है 10 और अब मैंने एक वेरिएबल लिया b, ठीक है, और यदि हमने लिखा b equal to a plus, sorry b equal to plus plus a, ठीक है, और सेम स्टेटमेंट मैंने फिर से लिखा है integer a equal to 10 comma b और b equal to, ध्यान से सुनना बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अगर फर्स्ट टाइम आप पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल फोकस होके समझिए, ठीक है। और एक बार इसको पढ़ लिया तो C++ को C++ क्यों बोलते हैं, जो शुरुआत में हमने बात की थी वो आपको भी एक सेकंड में समझ में आ जाएगा। ओके, तो पहले तो इनमें डिफरेंस समझिए। C++ का कॉन्सेप्ट तो बड़ा सिंपल है, b equal to a plus plus और सॉरी ++ a और b equal to a plus plus. इसके बाद यदि मैं a को प्रिंट करता हूं और b को प्रिंट करता हूं, इसके बाद भी अगर मैं a को प्रिंट करता हूं और b को प्रिंट करता हूं, तो दोनों में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनना। अरे केवल Increment करना है, अगर b नहीं है तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस कब आएगा सुनो आप, b equal to plus plus a, इस एक लाइन को कंपाइलर इंटरनली पढ़ेगा a equal to a plus 1 then b equal to a।
ठीक है, मतलब क्या हुआ, जब आपने b equal to plus plus से लिखा तो पहले a की वैल्यू में Increment होगा और फिर इंक्रीमेंटेड वैल्यू b में असाइन होगी। Pre increment first increase then assign, ध्यान से सुनना, increment pre increment first increase then assign. तो यहां पर क्या हुआ, पहले इसने a को इंक्रीज किया, a की वैल्यू कितनी है 10, Increment होके कितनी हो गई 11, और वो 11 जब b में आएगा तो b भी कितना हो गया 11। तो यहां मुझे आउटपुट मिलेगा 11 11, a की वैल्यू 11 और b की वैल्यू भी 11। लेकिन यहां क्या हुआ सुन जरा, यहां पर इस एक लाइन का मतलब है पहले b equal to a, बाद में a equal to a plus 1। इस एक लाइन को कंपाइलर इंटरनली एग्जीक्यूट करेगा, पहले a को b में असाइन करेगा जो करंट वैल्यू है, उसके बाद a को बढ़ाएगा। सुन ले स्टेटमेंट ध्यान से, post increment first assign then increase, pre increment first increase then assign. और दोनों में then assign word common है, और अगर then assign है ही नहीं तो सुन ले स्टेटमेंट ध्यान से, pre increment first increase then assign, post increment first assign then increase. तो अगर असाइन ही नहीं हो रहा है तो फिर दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। यही तो बोला था अभी कि जब असाइनमेंट है ही नहीं, ठीक है, अरे कहां गया क्वेश्चन, जब असाइनमेंट है ही नहीं तो दोनों में कोई डिफरेंस ही नहीं है, क्योंकि डिफरेंस इनमें तब आएगा जब आप इसको किसी में असाइन कर रहे हैं, और अगर असाइनमेंट नहीं हो रहा है, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, सुनना ध्यान से। अगर असाइनमेंट नहीं हो रहा है तो दोनों ऑपरेटर आपको एक ही रिजल्ट देंगे, ये भी वही देगा, ये भी वही देगा। लेकिन यहां पर डिफरेंस कब आ रहा है, जब असाइनमेंट हो रहा है। और जरा ध्यान दे, जब असाइनमेंट होगा तो ए की वैल्यू तो बढ़ेगी 100%, डिफरेंस आएगा बी की वैल्यू में। देख क्या हुआ यहां पे, जब प्री Increment हुआ तो ए पहले बढ़ा 11, वो बी में असाइन हुआ 11। यहां क्या हुआ देख जरा ध्यान से, अरे देख बच्चे देख, ए की वैल्यू कितनी है यहां पे 10, पहले ए की वैल्यू बी में असाइन हुई तो बी की कितनी हो गई 10, फिर ए में Increment हुआ तो ए कितना हो गया 11। तो यहां मुझे आउटपुट मिलेगा 11 और 10। तो दोनों में ए तो 11 ही है ना, वैल्यू बी की चेंज हो रही है। देखो जरा ध्यान से, यहां पर ए को तो बढ़ना है निश्चित, क्योंकि कारण समझ दोनों केस में ए तो बढ़ ही रहा है ना। डिफरेंस कब आ रहा है, डिफरेंस आ रहा है जब असाइनमेंट हो रहा है कि यहां अगर प्री Increment है तो पहले बढ़ाएगा फिर असाइन करेगा, पोस्ट Increment है तो पहले असाइन करेगा बाद में बढ़ाएगा। तो यहां क्या हुआ, पहले वैल्यू बढ़ी 11, इंक्रीमेंटेड वैल्यू बी में आई तो 11, यहां पहले असाइन हुई तो पहले असाइन हुई तो ए की वैल्यू कितनी थी 10, ठीक है, ए की इनिशियल वैल्यू कितनी थी 10, जब 10 बी में आया तो 10 हुआ, उसके बाद ए बढ़ा तो कितना हो गया 11, क्योंकि ये पोस्ट Increment है ना।
तो इस एक लाइन का दो लाइन में यह मतलब है। ओके, तो यहां पर I hope इसको दो अलग अलग ऐसे मत समझना, ये इसकी वैल्यू है इसकी वैल्यू, ये पूरा एक स्टेटमेंट को मैंने ऐसे एग्जीक्यूट किया है, राइट। तो I hope दोनों में डिफरेंस आपको समझ में आया है कि प्री Increment और पोस्ट Increment क्या करते हैं। और फिर से वही बात कर रहा हूं, आप सोचो ये बी अगर मैं हटा दूं तो, अगर यहां से भी बी हटा दूं, यहां से भी बी हटा दूं, तो ए तो बढ़ेगा ना, पहले या बाद में ए को तो बढ़ना है। इन दोनों में डिफरेंस तब आता है जब वैल्यू असाइन होती है। तो this is what the difference between pre increment and post increment. कि अगर आपसे पूछा जाए what is the difference between pre increment and post increment, तो difference I hope you can understand. Clear है? तो ये भी हमने केवल कॉन्सेप्ट समझा है कि प्री और पोस्ट में क्या डिफरेंस है। Pre increment first increase the value then assign, post increment first assign the value then increase. ये डिफरेंस है और इन दोनों में डिफरेंस यहां बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहां असाइनमेंट हो ही नहीं रहा है। डिफरेंस है यहां पे जब वैल्यू असाइन हो रही है। क्लियर है? ठीक है, तो ये तो अभी हमने Increment को लेके कॉन्सेप्ट की बात की। अब यहां पर आप देखो किस टाइप के क्वेश्चंस Increment को लेके हमसे पूछे जाएंगे। आप समझना इसको बहुत समय, मतलब इसको बहुत डिटेल में जाके पढ़ेंगे हम, चाहे टाइम कितना भी लगे, क्योंकि ये एक ऐसे ऑपरेटर हैं, इन ऑपरेटर के बारे में हमेशा पता है क्या बोलता हूं, ये समझने में तो बड़े आसानी से समझ में आ जाते हैं, मतलब जब आप अभी समझोगे तो बड़ी आसानी से समझ में आ जाएंगे, लेकिन जब इनके क्वेश्चन सॉल्व करोगे कंफ्यूजन वहां क्रिएट होगा। बात समझ में आ रही है? जब इनके क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे और हम टॉप एमएनसी के क्वेश्चन जब देखेंगे तो कम से कम मिनिमम 5 क्वेश्चन आपको Increment और डिक्रीमेंट के मिलेंगे। This is what the importance of this operator. Programming में ये जितने इंपॉर्टेंट है उतने ही इक्वली इंपॉर्टेंट ये इंटरव्यू के लिए भी है। तो इसीलिए थोड़ा सा फोकस्ड होके सुनना समझना कि यदि मान लो मैं अब आपसे पूछता हूं ए, बी और सी, ठीक है, सपोज ए की वैल्यू है 5, ठीक, अब अगर मैंने लिखा b equal to a plus plus and then c equal to plus plus b, ठीक, वीडियो पॉज करो और इसका आंसर मुझे बताओ क्या होगा, what is the value of a, b and c। ईमानदारी से वीडियो पॉज करो और इसका आंसर सोचो, ठीक है। तो यदि आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व कैसे करना है, देखो आप इसका आंसर क्या होगा, आपकी कॉपी में आपका आंसर लिखा है और ईमानदारी से आप अपने आंसर को कंपेयर करना है इससे, क्योंकि इस तरीके से हम जब प्रैक्टिस करेंगे तब जाके इन ऑपरेटर पे पकड़ बना पाएंगे, ठीक है। तो आप देखिए क्या हुआ यहाँ पे, ए की वैल्यू 5 है। देखो आप, मैंने आपको जो बोला था ना, ये जितने सिंपल दिखते हैं उतने है नहीं।
ओके, तो यहां पर आप देखो क्या आंसर हुआ, ए की वैल्यू 5 है। इस केस में पहले क्या होगा, ए बी में असाइन होगा। अरे पोस्ट Increment है, पहले ए की वैल्यू बी में असाइन हुई कितनी, 5, फिर ए बढ़ा तो ए कितना हो गया, 6। इस केस में, और आप ध्यान से सुनना, जो असाइन हो गया है वो वेरिएबल है, अगर वैल्यू बदली तो पुरानी वैल्यू चली जाएगी। जैसे यहां ए बी में असाइन हुआ तो 5 बी में आया, लेकिन ए की वैल्यू 6 हो गई। क्यों? क्योंकि पोस्ट Increment हुआ ना ए में। यहां क्या हुआ, प्लस प्लस बी, जो बी है वो एक से बढ़ेगा, कितना हो गया 6, फिर वो सी में आएगा 6, तो आंसर है 6 6 और 6। इसका आंसर आएगा 6 6 6। Got it? क्यों आया, एक बार फिर से पलटा लो वीडियो, रिवर्स कर लो I think, और फिर से समझ लो, ठीक है। क्योंकि यहां क्या हुआ, पहले असाइन हुआ बाद में इंक्रीज हुआ, यहां पहले इंक्रीज हुआ बाद में असाइन हुआ। ओके, तो I hope you can understand कि क्या रिजल्ट 6 6 6 क्यों आ रहा है। Got it? तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, और ये तो अभी केवल Increment पढ़ रहे हैं, जब डिक्रीमेंट आएगा तो दोनों मिक्स हो जाएंगे, और जब दोनों मिक्स हो जाएंगे तब आंसर कुछ और ही निकलेंगे। ठीक है, तो समझना ध्यान से कि कितने तरीके के क्वेश्चंस इस ऑपरेटर को लेके अभी हम पढ़ने वाले हैं। तो I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया है कि किस तरीके से आंसर हमारा 6 6 6 आ रहा है। ए की वैल्यू 5 है, ये बी है और ये सी है। पहले ए बी में असाइन हुआ 5, ए बढ़ा 6, यहां पहले बी की वैल्यू बढ़ी 6, सी में आ गई 6, तो आंसर 6 6 6। ओके, अब इसी को लेके सपोज यदि आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा कि if suppose ए की वैल्यू है 5, ठीक है, ए की वैल्यू है 5, ओके, और अभी हमने रिलेशनल ऑपरेटर पढ़े, यदि मैं आपसे पूछता हूं b equal to, मान लो a की वैल्यू 10 है, और यदि मैंने आपसे पूछा b equal to a greater than 10, अभी फिलहाल सी आउट b, मतलब अभी हम रिलेशनल ऑपरेटर पढ़ के आ रहे हैं, और मैंने आपको कहा था रिलेशनल ऑपरेटर हमेशा ट्रू या फॉल्स में वैल्यू रिटर्न करते हैं। तो यदि मान लो मैंने लिखा है b equal to a greater than 10, what is the value of b? 0। Obviously बात है, क्योंकि 10 greater than 10 that is false. लेकिन बच्चे अगर यहां हमने लिख दिया plus plus a greater than 10, plus plus a greater than 10, तो अब इस केस में रिजल्ट आ जाएगा 1। वो इसलिए क्योंकि यदि कंडीशन में Increment operator है, ये एक्चुअली एक कंडीशन है, राइट, कि आपको यह बताना है कि ए की वैल्यू बी से ग्रेटर है या नहीं है। तो यदि प्री Increment है तो प्री Increment क्या करेगा, पहले ए को कर देगा 11, ठीक है, क्योंकि ये पहले Increment करेगा उसके बाद कंडीशन चेक करेगा, तो 11 greater than 10, now it is true, तो रिजल्ट आ जाएगा 1। अरे समझ बात को, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, सुनो ध्यान से, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आया 1। लेकिन यहीं पर अगर मैं लिख दूंगा a plus plus, तो रिजल्ट आ जाएगा 0। वो इसलिए क्योंकि इस केस में ए की वैल्यू 10 है, पहले ये कंडीशन चेक करेगा 10 greater than 10 that is false, तो बी में आ गया 0, उसके बाद ए की वैल्यू बढ़ के 11 होगी। मतलब यदि कंडीशन के साथ Increment है तो प्री Increment है तो पहले वैल्यू को बढ़ाओ फिर कंडीशन चेक करो, और पोस्ट Increment है तो पहले कंडीशन चेक करो बाद में वैल्यू को बढ़ाओ। That is the difference between pre and post increment with condition. ठीक है, समझ बात को ध्यान से सुन। ओके, अब आप देखो one of the most important concept जो कि Increment को लेके आपसे पूछा जा सकता है, नहीं पूछा जाएगा, ध्यान से सुनना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, टेल मी, वीडियो पॉज करके मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा। A equal to plus plus 5, then what is the value of a। ठीक है, a equal to plus plus 5, what is the value of a। और यदि मान लो मैं लिखता हूं b equal to 10 plus plus, then what is the value of a and b। Okay, what is the output of this program? अगर मान लो ये क्वेश्चन मैंने लिखा a equal to plus plus 5 and b equal to 10 plus plus, what is the value of a and b? The answer जो आपने अगर कॉपी में लिखा है, फर्स्ट टाइम अगर आप पढ़ रहे हैं और अगर आपने कॉपी में ये लिखा है सर इसका आंसर 6 आएगा, इसका आंसर 11 आएगा, एब्सोल्युटली रॉन्ग, एब्सोल्युटली रॉन्ग। ठीक है, इस दोनों स्टेटमेंट में आ जाएगी error, this is an error, big error. ठीक है, there is an error in this program. Now the question sir why there is an error, सही तो लिखा है Increment प्री और पोस्ट। अरे बच्चे सुनना ध्यान से, ये Increment operator और इवन ये रूल डिक्रीमेंट पर भी एप्लीकेबल है। Increment और डिक्रीमेंट कभी भी डायरेक्टली कांस्टेंट पे एप्लीकेबल नहीं होते हैं, नंबर्स are the constant. अरे सोच के देख, प्लस प्लस 5 का मतलब क्या होगा, 5 इक्वल टू 5 प्लस 1, तो ऐसा होता है क्या 5 में ऐड हुआ 6, 6 5 में असाइन हो गया? अरे ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो कभी भी ध्यान रखना, Increment और डिक्रीमेंट डायरेक्टली कभी कांस्टेंट पे एप्लीकेबल नहीं होते हैं, ये हमेशा एप्लीकेबल होते हैं वेरिएबल पे। इसके पहले वाले प्रोग्राम में हमने इनको यूज किया है वेरिएबल्स के साथ, A and B are the variable. कभी भी Increment और decrement operator डायरेक्टली कांस्टेंट पर एप्लीकेबल नहीं होते हैं, ये ध्यान रखना। ये question thousands of time confuse करने के लिए इंटरव्यू में पूछा जाता है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, रटते हैं। प्री Increment पहले वैल्यू बढ़ाता है, पोस्ट Increment बाद में वैल्यू बढ़ाता है। अरे रटने से इंटरव्यू नहीं निकलेंगे, लॉजिक से निकलेंगे, कॉन्सेप्ट से निकलेंगे। तो यहां पर आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि Increment और डिक्रीमेंट अगर डायरेक्टली किसी नंबर के साथ अटैच्ड हो गया या डायरेक्टली न्यूमेरिकल वैल्यू पर एप्लीकेबल है कांस्टेंट पे, तो ये एरर है, it is an error.
Got it? तो Increment और डिक्रीमेंट के कॉन्सेप्ट I hope आप समझ पा रहे हैं। अब आप देखो इसी सीक्वेंस में यदि मान लो आपसे पूछा integer a equal to 5 comma b, अब ध्यान से सुनना, b equal to plus plus a plus a plus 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 a। Most important concept, थोड़ा सा ढंग से लिखता हूं इसको। B equal to plus plus a plus a plus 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 a, then what is the value of b and what is the value of a। इसके बाद a की वैल्यू क्या होगी और इसके बाद b की वैल्यू क्या होगी, ध्यान से सुनना और समझना। इसके बाद a और b की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो इसको सॉल्व करना है अगर सिस्टम पे, तो ये ध्यान रखना कि ये जो बीच में प्लस लिखा है, ये प्लस और ये प्लस, ये अरिथमेटिकल ऑपरेटर है, और ये जो प्लस प्लस है ये Increment operator है, राइट। तो गलती से ऐसा मत लिख देना a plus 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 a, समझ ही नहीं आएगा कौन सा प्लस किसके लिए। कभी भी इनको सिस्टम पे टाइप करो तो ये ध्यान रखना बीच में स्पेस जरूर देना, ठीक है। तो मैं इसको अंडू करता हूं, ठीक। तो यहां पर आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो प्लस है ये प्लस हमारा Increment operator है, और ये जो प्लस प्लस है ये सब, सॉरी ये प्लस हमारा अरिथमेटिकल है। तो अब जब ये क्वेश्चन दिया है तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो इसका सॉल्यूशन C++ में अलग है और जावा में अलग है, और पाइथन में तो होता ही नहीं है क्योंकि वहां Increment डिक्रीमेंट होते ही नहीं है, तो पाइथन का तो कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया। लेकिन इस क्वेश्चन के आंसर को आपको जावा में अलग रिजल्ट मिलेगा, पाइथन में अलग मिलेगा, सॉरी सी में अलग मिलेगा, सी और C++ में एक जैसे मिलेंगे, C++ और जावा में अलग अलग रिजल्ट्स हैं। तो यहां पर हम बात करेंगे C++ की, ओके। तो जब इस क्वेश्चन को आपको C++ में सॉल्व करना है तो आपको क्या ध्यान रखना है, सुनना। इस पूरी स्टेटमेंट में अगर मैं आपसे पूछूं आपको कितने टाइप्स ऑफ ऑपरेटर दिख रहे हैं, टाइप्स ऑफ ऑपरेटर, कितने टाइप्स ऑफ ऑपरेटर है इस पूरी स्टेटमेंट में, ध्यान दो जरा, ठीक है। तो यहां पर आप टाइप्स ऑफ ऑपरेटर अगर देखोगे तो आपको चार दिखेंगे। पहला है प्री Increment, ठीक है, पहला है प्री Increment, दूसरा है पोस्ट Increment, ठीक है, तीसरा है अर्थमेटिक, और चौथा है असाइनमेंट ऑपरेटर। ध्यान दो जरा, चौथा है असाइनमेंट ऑपरेटर। ये है प्री Increment, ये है पोस्ट Increment, ये है अर्थमेटिक और ये है असाइनमेंट। ये चार टाइप के ऑपरेटर आपको इस एक स्टेटमेंट में दिख रहे हैं, और जब ये चारों एक साथ हैं तो यहां पर आपको इनकी प्रायोरिटी के हिसाब से इनको सॉल्व करना पड़ेगा कि इनकी प्रायोरिटी है कि जब चारों एक साथ दिए हुए हैं तो you have to solve this operator with its priority. तो प्रायोरिटी जो मैंने लिखी है उसी सीक्वेंस में है। सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है प्री Increment की, उसके बाद सॉरी सेकंड प्रायोरिटी होती है अर्थमेटिक की, ठीक है। सेकंड प्रायोरिटी होती है, सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी पे होता है प्री Increment, सेकंड प्रायोरिटी पे होता है अर्थमेटिक, ठीक है, सेकंड प्रायोरिटी पे होता है अर्थमेटिक, तीसरी प्रायोरिटी पे होता है असाइनमेंट, और लास्ट प्रायोरिटी होती है पोस्ट Increment की। तो क्या करना है आपको इस पूरी स्टेटमेंट में ध्यान से सुनना, ए की वैल्यू कितनी है 5, तो जितने प्री Increment है उतने से ए को पहले ही बढ़ा दो। और ध्यान से सुन, ये क्वेश्चन 110% इंटरव्यू में पूछा जाएगा, ठीक है, समझना। ए की वैल्यू 5 है, जितने प्री Increment आपको दिख रहे हैं उतने से ए की वैल्यू बढ़ा दो आप। एक प्री Increment कितने हैं, 1 और 2, तो आपने 1 को 2 से बढ़ा दिया, कितना हो गया 7, ठीक है। अब क्या करना है, जहां जहां ए लिखा हुआ है बस वहां 7 रख दो, कुछ मत देखो, बस ए को देखो, 7 7 7। अब क्या करना है, सेकंड प्रायोरिटी किसकी है, अर्थमेटिक, तीनों को जोड़ दो क्योंकि बीच में प्लस लिखा हुआ है, तो तीनों को जोड़ दो, 7 + 7 + 7 कितना हुआ 21। 21 को तीसरी स्टेप में क्या कर दो, पहला हो गया प्री अर्थमेटिक, असाइन कर दो, तो बी में आ गया 21, अरे बी में आ गया 21। उसके बाद देखो लास्ट प्रायोरिटी किसकी है, पोस्ट Increment की, तो देखो इसमें कितने पोस्ट Increment हैं, पोस्ट Increment कितने हैं, 1, तो ए की वैल्यू 1 से और बढ़ा दो, 8 कर दो, तो फाइनल आंसर is 8, ए की वैल्यू 21, बी की value. This is how you can solve this statement. कैसे सॉल्व करना है समझ में आया, ठीक है। सबसे पहले आप देखो, फिर से सुनो एक बार, अगर आप वीडियो को रिवर्स करके भी सुन सकते हो, लेकिन मैं एक बार फिर से बता देता हूं कैसे सॉल्व करना है, ध्यान से सुनो। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले आप देखो प्री Increment कितने हैं, ए की वैल्यू 5 है, प्री Increment कितने हैं 2, तो ए हो जाएगा आपका 7। फिर अरिथमेटिक करना है, प्लस 7 + 7 + 7, तो 21 21 को असाइन कर दिया बी में, तो बी की वैल्यू कितनी हो गई 21। उसके बाद पोस्ट Increment कितने हैं 1, तो ए की वैल्यू 1 से और बढ़ गई, कितनी हो गई 8, तो final answer is 8 and 21। बड़ी कठिन है डगर कंपनी की, ठीक है, इतना आसान नहीं होगा। आसानी से जो चीज मिले तो फिर मजा क्या है बॉस, मजा तो तब है जब मेहनत से कोई चीज हासिल की जाए, और ये हमारी मेहनत ही होगी जो हमें टॉप लेवल पे लेके जाएगी। और चलेंगे साथ में, बिल्कुल चलेंगे, don't worry, बस आपको दरवाजे तक छोड़ के मैं वापस आऊंगा।
उसके बाद जियो अपनी जिंदगी, लेकिन उसके लिए यहां मेहनत कर लो बस, कॉन्सेप्ट समझ लो बस, क्योंकि जिसको मैंने बोला है ये इंटरव्यू में पूछा गया है, पूछा जाएगा, अरे बॉस 110% पूछा जाएगा, श्योरिटी है मेरी। ऐसे ही नहीं 50,000 बच्चों को प्लेस किया है बेटा। अगला नंबर आपका होगा यदि बस मेरे कहे को आपने मान लिया तो। Got it? तो समझ में आया Increment को जब इस तरीके से पूछा जाएगा। देखो आप तीन तरीके मैंने आपको बताए। Increment operator, पहली बात कांस्टेंट के साथ कभी यूज नहीं होगा। दूसरा, Increment को किस तरीके से यूज करना है ये एक क्वेश्चन। और एक हमने देखा था कि अगर Increment कंडीशन के साथ में है तो क्या होगा, ठीक है। और चौथा भी हमने देखा कि इस तरीके के स्टेटमेंट, आप देखो इसका एक और क्वेश्चन सॉल्व करता हूं मैं। यदि मैं आपसे बोलता हूं integer a equal to 3, b, suppose b equal to a plus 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 a plus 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 a, ठीक है, then what is the value of a and what is the value of b। देखो आप क्या सिंपल सा कॉन्सेप्ट और क्या शानदार कॉन्सेप्ट है। क्या देखा अभी हमने, a की वैल्यू 3 है, b की वैल्यू पता करना है, a और b क्या होगा। सबसे पहले देखो प्री Increment कितने हैं, 1, तो 1 की वैल्यू 1 से बढ़ गई कितनी हो गई 4, 4 प्लस 4 प्लस 4, क्योंकि अगली प्रायोरिटी प्लस की है, 4 प्लस 4 प्लस 4 12, 12 आ गया b में, तो b की वैल्यू हो गई 12। उसके बाद पोस्ट Increment कितने हैं, 2, तो a को बढ़ा के कितना कर दिया 6, तो a की वैल्यू 6, b की value 12। That is what the answer will get. अगर आप इसको रन करते हैं you will get the answer 6 and 12, ठीक है। और यदि मान लो आपसे एक क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया है ना, इसका आंसर सोचो आप क्या होगा, integer a equal to 4, b, ठीक है, a equal to plus plus, sorry a equal to plus plus a plus a plus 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 a plus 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 a plus plus. Tell me what is the value of a and b. Video pause करो जल्दी से, बिल्कुल 5 सेकंड में इसका आंसर बताओ वीडियो पॉज करके। जब वापस आओगे तो आप बोलोगे सर दो आंसर आएंगे। अरे कैसे आएंगे, आप ए और बी दोनों की वैल्यू बता दोगे मुझे। तो ऐसे क्वेश्चन जब आए ना तो ये ध्यान से देखना कि आपकी स्टेटमेंट में क्या दो वेरिएबल यूज हो रहे हैं। मैंने आपसे फ्रीक्वेंटली पूछा ए और बी की वैल्यू बताओ, तो बी की तो आपको पहले ही बोल देना चाहिए सर गार्बेज, क्योंकि इस पूरी स्टेटमेंट में बी का कोई रोल ही नहीं है, मैंने केवल डिक्लेयर किया है। तो कई बार कंफ्यूज करने के लिए ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कि डिक्लेयर तो दो वेरिएबल हैं, लेकिन पूरा कैलकुलेशन तो एक ही वेरिएबल में चल रहा है ना, बी तो है ही नहीं पिक्चर में, तो इसके आंसर दो तो आ ही नहीं सकते। और अगर बी का आंसर है वो तो 100% गार्बेज है, पूरा आंसर ए में चल रहा है। तो ये भी ध्यान रखना। देखो इसका आंसर क्या होगा, ए की वैल्यू कितनी है 4, प्री Increment कितने हैं 2, अरे 2 है ना, 1 और ये 2, सॉरी एक ही है, ये तो पोस्ट है और एक ही प्री Increment है, ठीक है, तो प्री इंक्रीमेंट कितने हैं, एक, तो कितनी हुई वैल्यू, 4 से 5, 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5। पहले तो मैंने यही बोला ना, चारों को जोड़ दो, प्री करके चारों को जोड़ दो, तो प्री एक है, वैल्यू 4 से 5 हुई, 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5 20, 20 असाइन हुआ ए में, बी में नहीं, तो ए की वैल्यू कितनी हुई 20। अब पोस्ट इंक्रीमेंट कितने हैं, 3, तो 20 से ये हो जाएगा 23, एक ही आंसर आएगा 23, दो आंसर नहीं आएंगे। दोनों में डिफरेंस समझे आप, इसमें दो वेरिएबल हैं ए और बी, तो इसलिए दो आंसर आ रहे हैं, इसमें एक ही वेरिएबल है पूरी स्टेटमेंट में। डिक्लेयर तो मैं 1000 कर सकता हूं ना, कोई मना थोड़ी करेगा मुझे। आप बोलोगे सर डिक्लेयर तो क्या, अरे डिक्लेयर करने से क्या होता है, मैंने एक स्टेटमेंट में यूज थोड़ी ना किया उसको। तो बच्चे सीधे सीधे नहीं कान पकड़ेगा, वो घुमा के पूछेगा क्वेश्चन, और घूम गए तो अगला दरवाजा बाहर है। घूमना नहीं है, सीधे बैठे रहो और आंसर देते रहो, उसको तो घुमाएगा। इंटरव्यू में हर तरीके से परखेगा आपको, क्यों? क्योंकि वो तो है ही इसीलिए, छांट के हीरा लेना है उसको, इसलिए वो हर तरीके से परखेगा आपको। बात समझ में आ रही है? और हमें भी रेडी रहना है कि सर पूछो आप, तो हमने भी पढ़ा है, आपके सारे आंसर का जवाब देंगे, ठीक है। तो I hope you can understand कि increment operator किस तरीके से यूज में आ रहा है, ठीक है। तो मल्टीपल तरीके भी हमने इंक्रीमेंट को लेके देखे। अब आप देखो जो कॉन्सेप्ट हमने इंक्रीमेंट को लेके देखा है सेम एप्लीकेबल है माइनस माइनस पे। तो ये जो माइनस माइनस है ये कौन है, it is a decrement operator. ये भी दो है, प्री और पोस्ट। बस डिफरेंस केवल इतना है कि अभी तक जहां वैल्यू इंक्रीज हो रही थी अब वो इंक्रीज होने की बजाय डिक्रीज होगी। तो यही मैंने बोला था, अगर इंक्रीमेंट समझ में आ गए तो डिक्रीमेंट तो 5 मिनट में हो जाएंगे। तो decrement operator भी दो टाइप के होते हैं, प्री डिक्रीमेंट और पोस्ट डिक्रीमेंट, राइट। अब आप देखो, यदि मान लो मैं अब आपसे यही पूछता हूं, इंटीजर a equal to 10, ठीक, and then b equal to minus minus a, यदि मैंने डायरेक्टली ऐसा लिखा हुआ है सी आउट, कई बार ऐसा भी पूछा जाता है सी आउट माइनस माइनस बी, तो यहां पर भी ध्यान रखना, सॉरी माइनस माइनस ए, यदि डायरेक्टली ऐसा लिखा है प्लस के साथ भी, तो प्री इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट है, तो ये पहले वैल्यू को क्या करेगा, डिक्रीज। माइनस माइनस ए का मतलब है a equal to a minus 1, minus minus a मतलब माइनस माइनस ए को हम बोलते हैं this is a equal to a minus 1, ठीक है। और a minus minus का भी यही मतलब है, a equal to a minus 1, same concept है, सेम। इसमें भी दो टाइप है, मतलब यदि मैं आपको ये बोलूं कि ये पिछले जितने हमने सॉल्व करे ना, इन सब में प्लस प्लस हटा के माइनस माइनस लगा दो, तो आपका decrement operator हो जाएगा। यहां से शुरू किया था ना हमने डिक्रीमेंट इंक्रीमेंट, ये बस इस ++ को माइनस माइनस लिख दो और बाकी पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट वही होगा, केवल वैल्यू एक से इंक्रीज होने की बजाय डिक्रीज होगी। अब ये भी दो टाइप के हैं, ++ ए की जगह माइनस माइनस, ये ऑपरेटर माइनस माइनस, ये ऑपरेटर माइनस माइनस, ठीक है। इसके बाद का हर कॉन्सेप्ट में आप लिख दो ++ की जगह माइनस माइनस और वैल्यू को बढ़ाते की बजाय घटाते जाओ, माइनस माइनस, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है, पढ़ रहे हैं इसको हम डिटेल में, लेकिन कहने का मतलब यह है कि अगर आपको Increment के सारे रूल समझ में आ गए तो डिक्रीमेंट में केवल वैल्यू इंक्रीज की बजाय डिक्रीज होगी, ठीक है। तो आप देखो, यदि अब हम इसको लेके देखें, सेम कॉन्सेप्ट है। यदि मैं लिखता हूं integer a equal to 5 comma b comma c, b equal to a minus minus, c equal to minus minus b, and then c out a b और c, ठीक। देखो आप कैसे सॉल्व करेंगे इसको, सेम कॉन्सेप्ट। पहले क्या करेगा ये, a की वैल्यू b में असाइन करेगा, तो a की वैल्यू कितनी है 5, b में आया 5। अब ये डिक्रीमेंट है तो a की वैल्यू 5 से 4 हो जाएगी, that's it. यहां पर क्या हुआ, <clears throat> पहले b में डिक्रीमेंट हुआ, कितना हुआ 4, फिर वो c में आया तो c की वैल्यू भी कितनी हो गई 4, तो answer is 4 4 4, that's it, 4 4 4 is the answer. तो क्या समझ में आया, क्लियर हुआ? जो Increment हो रहा था वो डिक्रीमेंट हो रहा है। और अगर आप देखो कंफ्यूजन कहां होगा, अगर मैं दोनों के मिक्स क्वेश्चन सॉल्व करता हूं, मान लो integer a equal to 10 comma b comma c, b equal to minus minus a, a equal to b plus plus, c equal to minus minus b, b equal to a plus plus, and then what is the value of a, b and c। इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आ गए मिक्स मोड, अरे कुछ नहीं है, थोड़ा सा फोकस्ड होकर सॉल्व कर, अपने आप सॉल्व होगा, सही आंसर बताओगे आप, गारंटी है मेरी। वीडियो पॉज करके सॉल्व करो इसको आप, 100% सही आंसर आएगा, बस फोकस्ड, फोकस और फोकस, एक ही मंत्र है, ठीक है। तो आप देखो क्या आंसर आएगा, ए की वैल्यू 10, ये बी है ये सी है, b equal to minus minus a, पहले ए की वैल्यू डिक्रीज हुई, कितनी हुई 9, वो बी में आई 9, a equal to b plus plus, अब देखो जो नई वैल्यू आ गई तो पुरानी को भूल जाना, b की वैल्यू a में आई 9 आया a में फिर से, तो a में 9 ही है, b plus plus, b कितना हो गया 10, c equal to minus minus b, फिर से b हुआ 9, c में आया 9, b equal to a plus plus, पहले a की वैल्यू b में आई 9 आया b में एंड that is 9, फिर a plus plus that is 10, तो final answer is 10 9 9, 10 9 9 is the answer. तो आप देखो इस टाइप के क्वेश्चंस में कोई रट के नहीं आए हो कि मुझे आपको बताना है। कहने का मतलब यह है जब भी अपने कीमती समय में से थोड़ा सा समय बचे, बहुत बिजी रहते हो आप लोग, है ना, बहुत काम रहता है आप लोगों के पास, लेकिन थोड़ा सा समय निकालो। कभी कॉलेज में फ्री बैठे हो, ठीक है, तो कैंटीन में मस्ती करने की बजाय थोड़ा सा समय निकालो और उस समय को यूटिलाइज करो। कॉपी लो, इस टाइप का क्वेश्चन लिख लो, कोई भी लिख लो, b equal to plus plus a equal to b minus minus c equal to b plus plus b, solve करो, कॉपी पे सॉल्व करो और 5 मिनट लगेगा सिस्टम पे रन करके टाइप करके देख लो। क्योंकि जब तक आप इन ऑपरेटर की प्रैक्टिस नहीं करोगे, ये महा कंफ्यूजिंग ऑपरेटर है। एक होता है महा कंजूस, ये है महा कंफ्यूज। ये इतने कंफ्यूज करेंगे आपको। और मैंने आपको बोला ना, इंटरव्यू क्वेश्चन ही ऐसा पूछता है जिसमें आप कंफ्यूज हो, वो तो चाहेगा कि आपको कंफ्यूज करना है। Got it? तो यहां पर आपको अगर इस ऑपरेटर पे पकड़ बनानी है बेटा, तो ध्यान से सुनना कि आपको इनको सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो मैंने अभी कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, ठीक है। अभी मैं प्रैक्टिकली भी सारे कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा, don't worry कि जो बोर्ड पे हमने समझा है प्रैक्टिकली देखते हैं वही आंसर आता है कि नहीं। और यदि ये ऑपरेटर आपको प्लस प्लस के साथ भी मिल जाए तो कंफ्यूज मत होना। कभी ऐसा लिखा है a equal to 5, c out plus plus a, ठीक है, then सी आउट, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, a plus plus, ठीक है, then c out, a minus minus, then c out, minus minus a। ये देखो आप ऐसे क्वेश्चन कहां तक बचोगे, ये तो सब जगह यूज में आ जाएंगे। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, तो बड़ा सिंपल है, वेरिएबल है, ए की वैल्यू 5 है, प्लस प्लस ए, पहले क्या हुआ 6, तो यहां प्रिंट होगा 6। अब ये बदल चुका है, 6 हो चुका है। यहां पर क्या होगा, पहले प्रिंट होगा बाद में बढ़ेगा, तो 6 प्रिंट हुआ लेकिन ए बढ़ के 7 हो गया। यहां पे पहले प्रिंट होगा लेकिन क्या 7, ठीक है, फिर माइनस माइनस तो ये फिर से 6 हो गया। यहां पहले डिक्रीमेंट होगा 5, फिर प्रिंट होगा 5। बस थोड़ा दिमाग लगा ले, 6 6 7 5 is the answer. अरे मैं पढ़ाते जाऊंगा, बढ़ाते जाऊंगा और बढ़ाते जाऊंगा, ये ऑपरेटर खत्म नहीं होंगे, इसलिए मैं बार बार जो बोल रहा हूं कॉन्सेप्ट समझ लो, तो फिर तो ये किसी भी कॉम्बिनेशन में पूछे जाएंगे, कहीं समस्या नहीं आएगी। Got it? तो ये अभी हमने बात की केवल इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट को लेके कॉन्सेप्ट की। पूरा लेक्चर हमारा केवल एक ही ऑपरेटर को लेके चला है, जहां पर हम बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ ऑपरेटर की। कवर हमें 2-3 ऑपरेटर करना थे, लेकिन जैसे मैंने आपको बोला था ना, यहां कोई टाइम की लिमिट नहीं है, बस आपको समझना is important.
तो बात हम कर रहे थे increment operator की, decrement operator की, जहां पर हमने देखा increment operator का मीनिंग होता है इंक्रीज the value by 1, और ये जो ++ है इसको हम बोलते हैं increment operator in C++। और इसी कारण से आप देखो जो मैंने आपको बोला था कि why C++ is called C++, अब आपको समझ में आया होगा। C++ मतलब C with object oriented programming, तो C में Increment हुआ है किसका, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming का, इसीलिए इसको C++ बोला जाता है। अब आप बोलोगे सर आपने भी बताया था दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, तो इसको ++ सी क्यों नहीं बोला? अरे कोई रीजन नहीं था यार, C++ बोल दिया। C के आगे Increment हुआ है इसलिए C++ बोल दिया। ++ सी भी नाम रखते तो कोई दिक्कत नहीं था, बात तो वही है, इंडिविजुअल है तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए इसको C++ बोला गया। I hope आपको समझ में शायद आ गया होगा। तो ये हमने देखे कुछ एग्जाम्पल्स जहां पर हमने देखा कि बॉस जब ++ ए लिख रहे हैं, जब प्री Increment और पोस्ट Increment दोनों को इंडिविजुअली यूज कर रहे हैं तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस तब है जब आप इनकी वैल्यू असाइन करोगे, जब वैल्यू असाइन हो रही है तो डिफरेंस है। ये दो टाइप हमने पढ़े थे, प्री और पोस्ट, ठीक है। और ये मैंने आपको बताया था मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कि इनमें डिफरेंस तब है जब आप वैल्यू को असाइन करोगे, it's a plus plus, जब वैल्यू असाइन होगी तो इन दोनों में डिफरेंस है, ओके। और फिर एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था कि don't use this operator with constant. Constant के साथ अगर आप इनको यूज करोगे डायरेक्टली तो ये एरर है। Plus plus 5 10 plus plus, this is an error, क्योंकि this operator can not use with constant value. ये ऑपरेटर कभी भी कांस्टेंट वैल्यू के साथ यूज में नहीं आएंगे, ओके। एंड then हमने इसको लेके ये एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व किया, और इसको भी हमने दो तरीके से देखा, अगर दो वेरिएबल है तो क्या होगा और अगर सिंगल वेरिएबल है तो क्या होगा, this one, ठीक है। और फिर हमने देखे कॉन्सेप्ट ऑफ decrement operator, जहां मैंने आपको बताया था कि सेम डिक्रीमेंट भी दो टाइप के होते हैं, प्री और पोस्ट। सारे रूल्स वही हैं, केवल डिफरेंस इतना है कि Increment में वैल्यू बढ़ रही है, डिक्रीमेंट में वैल्यू डिक्रीज होगी। That is the only difference between increment and decrement operator, right. तो फिर हमने डिक्रीमेंट को लेके कुछ क्वेश्चन सॉल्व करे, दोनों के मिक्स मोड हमने देखे, और I hope ये पूरी कहानी आपको समझ में आई है, ठीक है। तो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में ऑपरेटर के रिमेनिंग टाइप्स के साथ। बस बने रहिए इस course में, समझते रहिए, और यदि वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, जिस पर्सन को इसकी नीड है प्लीज उस तक पहुंचाइए। जैसे किसी ने आप तक ये वीडियो पहुंचाया है, आप इसको और आगे बढ़ाइए, चेन बनाइए, क्योंकि मेरी श्योरिटी है बच्चे कि बॉस जितना ज्यादा आप ज्ञान को फैलाओगे उतना बढ़ेगा, मेरा भी बढ़ा है, ठीक है। जितना ज्यादा आप ज्ञान बांटोगे, ठीक है, आप बोलोगे सर बहुत ज्यादा ही ज्ञान बांटते हो आप, ठीक है बच्चे, जिस दिन इंटरव्यू फेस करोगे उस दिन ये सारे लेक्चर याद आएंगे आपको, ठीक है। तो चलिए करते हैं मुलाकात नेक्स्ट क्लास में ऑपरेटर के कुछ नेक्स्ट टाइप के साथ। Till then take care, bye bye. और इनके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन अभी हम देखते हैं ताकि आपको कोई डाउट ना रहे, ओके। तो चलिए मुलाकात करते हैं, till then take care, bye bye.